Man from Paranda. आणि या डब्ल्यू पी एल सीझन तीन मधील सर्वाधिक धावा करणाऱ्या खेळाडूकरिता एक ऑरेंज कॅप जी ठेवल्या गेलेली आहे ती यावेळेस दावेदारी घेतली आहे वैभव रजुदिया या खेळाडूने, जो या सीझनमध्ये खेळतोय आर्यन्स इलेव्हन या संघाकडून. आणि पर्पल कॅप सुद्धा आहे गोलंदाजाकरिता. या पर्पल कॅपचा मानकरी ठरतोय तो नरेश निलेश गायकवाड, ज्यांना सर्वाधिक बळी टिपले आहे. तर ज्या वेळेस निलेश आपल्याला ऑन फील्ड ग्राउंडच्या आतमध्ये खेळताना पाहिल दिसल, त्यावेळेस निलेश ती पर्पल कॅप जरूर आपल्याला बघायला मिळेल. तो आज के दिन का ये अंतिम मुकाबला, जी हाँ, बल्लेबाज इस समय ग्राउंड के अंदर आते हुए मुकाबला खेला जा रहा है Aryan eleven versus Jai Kisan Bhar के बीच। टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है यहाँ पर आर्यन्स इलेवन ने। और इस समय नहीं बस, तो इस समय आज के इस थर्टी फर्स्ट जो इस साल का अंतिम दिन है और इस साल के अंतिम दिन में ये अंतिम मुकाबला आज के दिन का, तो देखना है इस अंतिम साल के अंतिम दिन में कौन सा टीम है जो जीत कर इस साल का जश्न मना सकता है और आने वाले साल में आगाज कर सकता है। तो इस बीच इस मैच का आगे का आंखों देखा हाल सुनाएंगे हमारे साथी commentator Sajid Ali, man from Malegaon, sorry Risod.
शुक्रिया सर। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो कृपालु दयावान है। और दोनों टीम को मेरी तरफ से इस मैच की मुबारकबाद। जहां तक सवाल है Jai Kisan Bhar का एक बहुत जूनी टीम, हालांकि लगभग तीस साल पूरे कर चुकी है अपने क्रिकेट कैरियर में। हालांकि चेहरे बदल गए लेकिन नाम नहीं बदला। जो माहौल यहाँ पे Washim के अंदर क्रिकेट को देखने को मिला है तो बहुत ही बेहतरीन माहौल। मेरे तीस साल के करियर में पहली बार ऐसा मैं क्रिकेट का माहौल देख रहा हूं। अंपायर ने मैच सिग्नल का इशारा किया और सलामी शुरुआत करेंगे शुभम और विजू, और विकेटों के पीछे करण नकवाल रिसोड की रन मशीन। देखना होगा सचिन जो कि हरपन मौला खिलाड़ी, राउंड द विकेट से इस बार खेल दिया है गेंद को फाइन लेग की तरफ, चार रन, बेहतरीन शॉट। गेंद बल्ले से टकराने के बाद चार रन की मोहर लग चुकी थी शुभम द्वारा, तो पारी का पहला चौका आया शुभम के बल्ले से। बहुत ही जबरदस्त शुरुआत, हालांकि काफी लंबी बैटिंग है यहाँ पे। Aryan Washim ने टॉस जीतने के बाद गेंदबाजी करने का फैसला किया और खराब गेंद थी यहाँ पे, सचिन ने उसको सही नसीहत बख्शी यहाँ पे शुभम द्वारा। फिर एक बार राउंड द विकेट, फिर से खराब गेंद, उसका पूरा फायदा उठाया और ये बैक टू बैक शायद दूसरी बाउंड्री आ जाएंगी। दूसरा चौका, अंपायर ने इशारा किया चार रनों का, तो स्कोर हुआ इसी चार के साथ आठ रन। शुभम के लिए स्लोअर वन गेंद और उसको कट कर दिया गेंद को और बाउंड्री की तरफ ये लगातार शायद हैट्रिक हो जाएंगे। अब आपके पास चाहे कितनी भी तगड़ी बल्लेबाजी हो, अगर इस तरह भर विशाल डीजे जहां कहीं भी हो कमेंट्री बॉक्स में आए। और यहाँ पे कमेंट्री बॉक्स में एक हरपन मौला खिलाड़ी जुनैद पठान, स्वागत है उनका। सचिन जिन्होंने तीन गेंदें की और जिसमें से पहली गेंद खराब की थी, उसके बाद शॉर्ट ऑफ लेन गेंद की थी, उसका पूरा फायदा। तीसरी स्लो शॉट, थोड़ी स्लो गेंद, इस बार अपना साइड चेंज किया है शुभम। इसके लिए तो बिल्कुल माहिर है ये, शायद बल्ले से बाद छह रन की मोहर लग चुकी शायद, और सही निर्णय अंपायर द्वारा।
हुई दो खिलाड़ी को चीरते हुए जब तक दो रन पूरे कर लिए और फिर भी अंपायर के इशारे का इंतजार करेंगे अब तक तो शायद रन तीन दौड़ के पूरे कर लिए। तीन रन, तो स्कोर हुआ इसी तीन रन के साथ शायद इक्कीस। और ये लगने वाला पहला झटका, विजय सर बोल्ड आउट हो चुके हैं। ये आज के दिन का आखिरी मैच आठ ओवर का खेला जा रहा है, जिसमें से टॉस जीतने के बाद आर्यन ने गेंदबाजी करने का फैसला किया। अभी तक तो कोई अच्छी शुरुआत नहीं हुई उनसे, क्योंकि काफी महंगा और ये इक्कीस रन इस ओवर में आए हैं। अगर इस तरह की गेंदबाजी होती है तो निश्चित रूप से मुश्किल हो जाएगा उनके लिए, लेकिन उनके पास जो बैटिंग लाइन है काफी लंबी है। अब देखना होगा करण नकवाल दूसरे एंड से गेंदबाजी करेंगे शायद अब, और परिवर्तन के तौर पे पहली बार सामना करेंगे शुभम, जो कि एक हार्ड हिटर बल्लेबाज है। तो करण नकवाल काफी लंबा रन अप, सामने शुभम। इस बार खेल दिया है गेंद को, गेंद हवा में है, ये शायद ये चौथा चौका होगा यहाँ शुभम के बल्ले से निकला। स्कोर हुआ इसी चौके के साथ। तो स्कोर हुआ इस बार खेल दिया गेंद को, स्कोर हुआ पच्चीस रन, जगह पर रुका हुआ।
पारी का दूसरा और करण नकवाल द्वारा सामने शुभम, जो कि बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी खेल रहे हैं इस बार। ऑफ़ स्टंप के बाहर के गेंद को कट करने का प्रयास किया था, वाइट करार दिया अंपायर ने तो पहला एक्स्ट्रा रन आया स्कोर इसी एक्स्ट्रा के साथ 25 रन, माफ़ कीजिए 26 रन। दोनों भी एक ही गाँव के प्लेयर करण नकवाल और शुभम। इस बार लेग स्टंप की गेंद को रिवर्स स्वीप खेलने का प्रयास किया था, डॉट गेंद, बेहतरीन गेंदबाजी यहाँ पे करण नकवाल द्वारा, जो कि बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी है करण रिसोड के। एक हरपन मौला खिलाड़ी, गेंदबाजी और बल्लेबाजी बहुत बेहतरीन करते हैं और फील्डिंग भी बहुत बेहतरीन करते हैं। फिर एक बार शुभम के लिए इस बार फिर से स्लोअर वन गेंद, पढ़ नहीं पाए गेंद को, अच्छी वापसी दिलाई यहाँ पे करण ने। ऐसे बल्लेबाज को जो पाँच गेंदे खेल चुके, चार बाउंड्री लगा चुका था, तीन चौके एक छक्का, ऐसे बल्लेबाज को बिल्कुल बाँध रखा है। तारीफ़ होंगी यहाँ नकवाल की, बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी। फिर से करण इस बार खेल दिया गेंद को, स्लोअर वन गेंद थी, फिर समझ नहीं पाए गेंद को और हवा में, और यहाँ पे शायद क्या छोड़ाया निखिल, जो कि एक ऐसे बल्लेबाज को मौका दिया आपने जो गेंद को बाउंड्री में तब्दील कर रहा था। पहले ओवर में 21 रन जोड़े थे। बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी यहाँ पे करण की, हालाँकि दो तीन गेंदें डॉट कराने के बाद एक आउटस्विंग गेंद को निकाला था और उसमें सफल भी हुए थे। तो अक्षय आए नए बल्लेबाज, ये भी हार्ड हिटर बल्लेबाज है। सौ रन की पारी खेली थी रिसोड में अक्षय ने। इस बार हल्के हाथों से गेंद को खेला, एक बार फिर से मौका, लेकिन तैयार नहीं थे खिलाड़ी। इसी रन के साथ स्कोर हुआ है अट्ठाईस रन। बेहतरीन शायद और ये करण द्वारा केवल सात रन इस ओर से, हालाँकि पहली गेंद में बाउंड्री आई थी जुनैद पठान, उसके बाद बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की, एक वाइड भी गेंद की थी शायद।
हाँ बोल रहे ना, अभी बोल रहे, बोल रहे, बोल रहे। एक थर्टी वन क्या ट्वेंटी वन? और वो जो स्क्वायर पे खड़ी है हमारे रिसोर्ट की सागर अग्रवाल और अजीज भाई जिसमें बैठे हुए, उस गाड़ी के कांच को अगर कोई फोड़ता है या गेंद लगती भी है तो इक्कीस रुपए का प्राइस मिलेगा। फिर एक बार सचिन इस बार हल्के हाथों से गेंद को खेला खिलाड़ी ने, मिड विकेट के ऊपर एक रन का मौका था, उसे पूरा कर लिया। अब इसी रन के साथ स्कोर हुआ है उनतीस रन। अजीज भाई क्या बोलते हैं आप? बोलो ना। डायरेक्ट अगर छक्का भी अगर गेंद वहां पे लगती है डायरेक्ट तो भी इक्कीस सौ रुपए प्राइस मिलेगा। अब सामना करेंगे शुभम, जो कि पहले पांच गेंदों में काफी धुआंधार बल्लेबाजी की थी और इस बार भी वही शुरुआत, बिल्कुल सचिन को जहां से छोड़ा था वहां से शुरू किया। बेहतरीन शॉट, ये दूसरा छक्का शुभम के बल्ले से और स्कोर हुआ इसी छह के साथ शायद पैंतीस रन। बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी शुभम की, जो कि अस्सी परसेंट गेंद को स्वीप खेलना पसंद करते हैं, लेकिन इस बार हर दिशा में बल्लेबाजी कर रहे हैं सचिन। इस बार खेल दिया गेंद को सीधे बल्ले से, तब तक खिलाड़ी गेंद को लेता, एक रन पूरा कर लिया, स्कोर हुआ इसी रन के साथ छत्तीस, जो कि पारी का ये तीसरा और सचिन द्वारा। अगर उस हिसाब से अगर देखा जाए तो छह गेंदों में करण ने सात रन दिए थे, बाकी के रन यहाँ पे सचिन द्वारा दिए गए। और जारी है दूसरे हैंड से, शुरुआत की थी गेंदबाजी की सचिन ने, काफी महंगे साबित होते हुए इस बार हल्के हाथों से गेंद को खेला, दो की कॉल जरूर है लेकिन नहीं ले पाएंगे। स्कोर हुआ सदोतीस, बढ़ता धीमा धीमा यहाँ पे कुछ ही सिंगल यहाँ पे निकाले हैं जय किसान के बल्लेबाजों ने। काफी गेंदे बाउंड्री के बाहर फेंकी है यहाँ पे शुभम द्वारा। अब सामना करेंगे शुभम, स्लोअर वन गेंद और इसको ऊपर अजीज भाई शायद बच गए। तीसरा छक्का, बॉल फेंको भाई। अजीज भाई यहाँ पे इक्कीस सौ रुपए से बच गए। शुभम ने प्रयास जरूर किया था, फिर से प्रयास करेंगे क्योंकि बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज है, बहुत परफेक्ट शॉट है इनका ये।
विशाल भैया डीजे चालू करते हो बाउंड्री लगने के बाद। सचिन नाखुश होंगे अपनी गेंदबाजी से। सामने शुभम, एक बेहतरीन ऑलराउंडर। इस बार फाइन लेग के ऊपर गेंद को खेला और चार रन। स्कोर हुआ इसी चार के साथ सैतालीस रन, काफी महंगा। और ये यानी दो ओवरों में यहाँ पे चालीस रन दिए सचिन ने। इधर गाड़ी इसके जो अजीज भाई की गाड़ी है उसको अगर गेंद लगती है तो इक्कीस सौ रुपए का प्राइस मिलेगा। दोनों बल्लेबाज ध्यान कर ले। तो आप स... तो शाम सर गेंदबाजी करेंगे। इस बार स्वीप खेला गेंद को चार रन के साथ स्कोर हुआ इक्यावन रन। काफी महंगी गेंदबाजी होती हुई यहाँ पे सचिन और श्याम द्वारा। अभी भी पांच गेंदें बची है श्याम के पास। पहले मैच में बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी की थी श्याम सर ने, लेकिन उसके बाद यहाँ पे खराब शुरुआत और ऐसे बल्लेबाजों को गेंदबाजी कर रहे हैं आप जो बिल्कुल हार्ड हिटर बल्लेबाज है दोनों भी, शुभम और ये बेहतरीन गेंद, इस मैच की सबसे अच्छी गेंद, इसी लाइन पे गेंदबाजी करनी होगी अगर बल्लेबाज को बांध रखना है तो, लेकिन आसान नहीं होगा क्योंकि स्कोर यहाँ पे इक्यावन पार कर चुका है और पारी का केवल चौथा ही ओवर शुरू है। इसके बाद भी काफी तगड़ी बल्लेबाजी Jai Kisan Bhar के पास परवीन सर है, उसके बाद मनीष पवार खतरनाक बल्लेबाज। लेकिन जिस तरह से बल्लेबाजी की शुभम ने वो बिल्कुल तारीफ लायक। इस बार पैडल स्वीप कर दिया गया इनको, बहुत ही बेहतरीन शॉट, फाइन लेग की तरफ जाती हुई गेंद, तब तक दो रन पूरे कर लिए, इसी दो रन के साथ स्कोर हुआ है तिरपन रन। अभी तक तीन गेंदों में छह रन दे चुके हैं यहाँ पे श्याम सर, बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी। टॉस जीतने के बाद आर्यन ने गेंदबाजी करने का फैसला किया था।
फिर से एक बार श्याम सर। पटकी हुई गेंद थी, इसे कुल करने का प्रयास किया था फाइन लेग के ऊपर, खिलाड़ी से काफ़ी दूर गेंद, तैयार नहीं थे फाइन लेग के खिलाड़ी। और यहाँ पे तीन रन शायद पूरे कर लिए दौड़ के। स्कोर हुआ इसी तीन रन के साथ छप्पन रन। बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे दोनों बल्लेबाज। अब शुभम होंगे स्ट्राइक के ऊपर, जो कि इक्कीस रुपए का प्राइस लगाया है सागर अग्रवाल अजीज भाई ने। अगर गेंद हिट भी करती है गाड़ी को तो। स्कोर छप्पन रन चौथा और ये पारी का शाम द्वारा अंपायर को क्रॉस करते हुए। इस बार खेल दिया है गेंद को, मौका वहाँ पे खिलाड़ी से काफ़ी दूर, लेकिन अच्छी फील्डिंग। सत्तावन हो चुका है स्कोर अब ये। दस रन अब तक दे चुके हैं यहाँ पे श्याम सर। इस मैच को अगर जीतना है तो कम से कम नब्बे या पंचानवे रन जोड़ने होंगे, काफ़ी तगड़ी बैटिंग है यहाँ पे आर्यन के पास। श्याम सर गेंद करेंगे और दो विकेट से। इस बार अच्छी गेंद थी, दो गेंदें बहुत ही अच्छी की है श्याम सर ने इस ओवर में। एक बेहतरीन ओवर की समाप्ति यहाँ पे आर्यन के ओर से।
हुआ है सत्तावन रन एक विकेट के नुकसान पर। तो एक बेहतरीन बल्लेबाजी यहाँ पर जरूर देखने को मिल रही है हमें शुभम के बल्ले से। अब तक पंद्रह गेंदों का सामना किया है, लाजवाब चौवालीस रन पे नाबाद अपनी पारी को सजाया है। एक बेहतरीन लय में बेहतरीन फॉर्म से इस समय बल्लेबाजी करते हुए शुभम, और एक अच्छा साथ दे रहे उनका अक्षय। फिर एक बार लेग स्टंप के क्षेत्र में खेला हुआ स्ट्रोक, शॉर्ट ऑफ लेवल की गेंद थी, पुल कर दिया उसे, गेंद जाएगी यकीनन सीमा रेषा पार, चार रन। हमें आज खेलना चाह रहे हैं उस दिशा में यकीनन रन काफी खोज रहे हैं। हल्की सी शॉर्ट गेंद थी, मिली, उसे खेल दिया लेग स्टंप के क्षेत्र में चार रनों के लिए। इस बीच फिर एक बार स्विच हिट खेलने का प्रयास किया था, इस समय जरूर उछाल काफी ज्यादा मिला गेंद में, जिसके कारण यहाँ पर दो रन बेहतरीन पूरे किए। विकेटों पे काफी बेहतरीन रनिंग बिटवीन विकेट दोनों बल्लेबाजों के द्वारा, अक्षय और शुभम के बीच। सत्रह गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया शुभम ने। इस टूर्नामेंट का यह दूसरा अर्धशतक आज ही के दिन में बना है। पहला अर्धशतक बना था वैभव रोजदिया के बल्ले से, इस समय दूसरा अर्धशतक आया है शुभम शेजुल के नाम, नाम पे। संतोष भाऊ जाधव यांचं आगमन झालेलं आहे। विनंती असेल सरांना आपण मुख्य मंचावर विराजमान व्हायचं आहे। डब्ल्यू पी एल सीझन तीन च्या आयोजन कमिटीच्या वतीनं आपलं मनापासून मनस्वी स्वागत असेल सर। कृपया मुख्य मंचावर आसन ग्रहण करायचं आहे। एक अच्छी बल्लेबाजी देखने को मिल रही है इस समय Jai Kisan Bhar की ओर से। फिर एक बार गति परिवर्तन किया था, हल्का सा गेंद का कांटा बदला था, समझ नहीं पाए थे बल्लेबाज शुभम इस समय। इस शॉट को काफी जल्दी से खेल गए थे। वेरिएशन जरूर किया था गेंदबाजी में करण ने, क्योंकि पता है जिस आक्रामक रवैये से बल्लेबाजी कर रहे हैं इस समय शुभम, तो चाहेंगे जरूर थोड़ा सा शुभम को रोकना पसंद करेंगे गेंदबाजी में। अब तक किसी तरह से कोई गेंदबाज सफल नहीं हो पाया आर्यन इलेवन की ओर से। काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की शुरुआत की थी शुभम ने, आती ही पहली ओवर में चार बाउंड्रीज अर्जित की थी और अपने इरादे स्पष्ट किए थे। इस बीच फिर एक बार करण गेंद करेंगे इस समय अक्षय, जो ए के फोर्टी सेवन के नाम से जाने जाते हैं, बखूबी साथ निभा रहे इस समय अपने साथी बल्लेबाज शुभम का।
फिर एक बार अच्छी गेंद, तेज गेंद, इस समय गति काफी बेहतरीन थी मगर उछाल जरा कम था, जिसके कारण सही तरह से इस गेंद को भाप नहीं पाए बल्लेबाज अक्षय। तो एक डॉट गेंद काफी देर के बाद यहां पर देखने को मिली है करण की ओर से। करण जो इस टीम के आइकॉन और कप्तान है, एक बेहतरीन रोल अदा कर रहे हैं अपने इस टीम के लिए। इस पूरी श्रृंखला का चौथा मुकाबला खेलते हुए इस समय आर्यंस इलेवन। फिर एक बार ऊंचा खेला हुआ स्ट्रोक, ऊंचा जरूर गया है, दूरी जरूर कम है, मगर क्या इस कैच को पूरा कर पाएंगे? जी हां, लकी बेहतरीन कैच यहां पर पूरा किया। तो एक अच्छा विकेट यहां पर जरूर दिलाने में कामयाब हुए हैं। अक्षय को वापस भेजा है डगआउट की ओर। इस बीच अक्षय की जगह बल्लेबाजी के लिए आए हैं मनीष पोलार्ड। इस मुकाबले में देख रहे होंगे आप एक ऑरेंज कैप आर्यंस खिलाड़ी के सर के ऊपर है, जिसका नाम है वैभव रजोदिया, जिन्होंने अब तक इस पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा रन अपने नाम किए हैं, जिसके चलते ऑरेंज कैप के एक दावेदार बने हैं। तो अब नए बल्लेबाज आए हैं नॉन स्ट्राइक पे मनीष, जो पोलार्ड के नाम से जाने जाते हैं, इस समय सीजन थ्री में खेल रहे Jai Kisan Bhar की ओर से। गेंदबाजी में परिवर्तन, अभिजीत। अभिजीत आते ही पहली गेंद पे स्विच हिट खेला, यकीनन गेंद हल्की सी दरार, गेंद फरार, गेंद जाएंगी सीमा रेखा पार। लेग बाइस के रूप में आता हुआ ये इशारा, अंपायर कॉल चार रन के साथ। शायद बल्ले का किनारा लगा है इस समय यकीनन। तो अक्षय के बल्ले से फिर एक बड़ा स्ट्रोक आता हुआ इस समय चार रन के रूप में। सॉरी शुभम, शुभम, शुभम काफी बेहतरीन फॉर्म में चलते हुए इस समय। सत्तर रन अब तक स्कोर बोर्ड पे लगे हैं। फिर एक बार प्रयास किया था स्विच हिट खेलने का, इस समय अच्छी फील्डिंग, एक थ्रो जरूर किया है।
तो अभिजीत पहली गेंद पे ज़रूर महँगे साबित हुए थे, चार रन ज़रूर खर्च किए थे, मगर दूसरी गेंद अच्छी लाइन और लेन पे ज़रूर की है इस समय वापसी करते हुए अपने गेंदबाजी पर। इस बीच पहली गेंद स्विच खेलना चाहते थे मनीष। कल हमने देखा था आते ही इसी अंदाज में बल्लेबाजी की थी, पहली गेंद पे एक बेहतरीन स्ट्रोक चढ़ दिया था, काफ़ी लंबा स्ट्रोक खेला था। अभिजीत ढोरे एक काफ़ी अनुभवी तजुर्बेकार गेंदबाज है। अब तक सफल गेंदबाज साबित हुए हैं आर्यंस इलेवन की ओर से। चेंज ऑफ़ पेस वेरिएशन किया था, गति इस समय ज़रूर कम की थी इस गेंद में और बीट किया है बल्लेबाज पोलार्ड को। एक अनुभव का काफ़ी बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए अपने इस गेंदबाजी में अभिजीत। फिर एक बार इस समय जैसे स्टांस बदला था, लोअर फुल टॉस गेंद की थी, उसे खेला है गैप में, बिल्कुल गेंद जाएगी यकीनन चार रन के लिए। अच्छी स्ट्रोक यहाँ पर पोलार्ड के बल्ले से ज़रूर देखने को मिली थी। डाउन the pitch आकर खेला हुआ बेहतरीन स्ट्रोक, काफ़ी ऊँचा भी और काफ़ी लंबा भी, छह रन।
बल्लेबाजी करते हैं। इसके बाद दूसरे हैंड से छह गेंदें बचती है उनके पास सामने कार पे गेंद खेलने के लिए। बिल्कुल बारह बॉल बाकी, लेकिन कार पे खेलने के लिए छह गेंद बचेंगी क्योंकि आसान नहीं होगा दूसरे हैंड से रिवर्स स्वीप खेलना। मैंने पहले बताया क्या दूसरे हैंड से कार पे हिट करने के लिए छह गेंदें बचती है। हालाँकि बारह गेंदों का खेल बचा है, स्कोर है यहाँ पे Jai Kisan Bhar का इक्यासी रन। दो खिलाड़ी शायद उनके आउट हो चुके हैं।
आ, क्या लगता है सर आपको जिस तरह से शुभम और मनीष खेल रहे हैं, क्या हंड्रेड प्लस कर पाएँगे इस टोटल को?
बिल्कुल करना भी चाहिए क्योंकि सामने वाली टीम की जो बैटिंग लाइन है काफी तगड़ी है, क्योंकि सचिन जो विकेटों के पीछे काफी बेहतरीन बल्लेबाजी करते हैं और करण नकवाल वो भी बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी करते हैं। उसके बाद जो ये गेंदबाजी करे तो ये भी थोड़ी अच्छी बल्लेबाजी कर लेते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे सौ के ऊपर ही प्लस करना होगा यहाँ पे Jai Kisan Bhar को इस मैच को अगर जीतना है तो। फिर एक बार श्याम सर।
इस बार खेल दिया गेंद को सीधे बल्ले से, जब तक यहाँ पे खराब फील्डिंग थोड़ी सी और इसी दो रन साथ स्कोर हुआ है तिरासी रन।
तो अब तक एक हमारे जानकार जो ऑनलाइन स्कोरिंग कर रहे हैं विनायक, इन्होंने हमें बताया इस टूर्नामेंट का सबसे हाईएस्ट रिकॉर्ड अपने नाम किया है शुभम ने। 60 रन पर अभी भी नाबाद पारी खेल रहे हैं। वैभव रजोदिया जिन्होंने 53 रन बनाए थे, अब तक का हाईएस्ट स्कोर पर्सनल स्कोर था। इस समय शुभम ने इस रिकॉर्ड को ब्रेक किया है और अब 60 रन पर अभी भी नाबाद खेल रहे हैं।
बिल्कुल यहाँ पे रिकॉर्ड तो बनेंगे और चढ़ेंगे भी, क्योंकि इसके बाद बहुत सारे मैचेस बाकी है, बहुत सारे अच्छे बल्लेबाज बल्लेबाजी के लिए बाकी है। डॉट गेंद के साथ गेंद जाएंगी विकेट कीपर द्वारा गेंदबाज श्याम सर के पास। जहां तक सवाल है रिकॉर्ड का सर, तो रिकॉर्ड जरूर यहाँ पे और एक कीर्तिमान हासिल होगा। कोई ना कोई बल्लेबाज अपना कीर्तिमान बनाएगा यहाँ पे, कि माहौल बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे Washim के अंदर। इस बार लेग स्टंप के ऊपर गेंद, बिल्कुल सही निर्णय अंपायर का, व्हाइट एक्स्ट्रा के साथ स्कोर हुआ यहाँ पे। दूसरे हैंड से गेंदबाजी करे, पहले इस हैंड से गेंदबाजी की थी श्याम सर ने। स्कोर है शायद चौरासी रन। शुभम इस बार खेल दिया है गेंद को, बल्ले के टकराव के बाद छह रन की मोहर लग चुकी थी कमेंट्री बॉक्स में। बेहतरीन छक्का शुभम के बल्ले से और स्कोर शायद नब्बे हो चुका है इस छह के साथ।
जी हाँ, हम बात करते हैं, अगर देखा जाए तो पहली गेंद पे जरूर यहाँ पर एक जीरो पर जीवन दान मिला था शुभम को, जो कैच छोड़ा था निखिल ने। इस बीच फिर एक बार अच्छा स्ट्रोक लेग स्टंप के क्षेत्र में गेंद ट्रैवल कर रहा है चार रनों के लिए।
स्कोर शायद चौरानवे प्लस हो चुका शायद इस चौके के साथ, ऐसा लगता है, फिर भी स्कोरर बताएंगे। बहुत
नाइनटी, 94 रन अब तक स्कोर बोर्ड पे लगे हैं। क्या बेहतरीन बल्लेबाजी इस समय देखने को मिली है शुभम के द्वारा। एक बेहतरीन जीवन दान का इस समय काफी बखूबी फायदा उठाया है। इस समय अपने आप से काफी नाखुश होंगे निखिल।
फिर एक बार स्विच हिट खेला है इस समय, काफी बड़ा स्ट्रोक। 76 रन, अभी भी कुछ गेंदें आना बाकी है। एक गेंद अभी भी आना बाकी। डाउन द पिच आकर खेला हुआ स्ट्रोक यहां पर काउ कॉर्नर में गेंद ट्रैवल करता हुआ करण वहां पर होंगे मौजूद। अच्छी फील्डिंग, एक रन यहां पर जरूर पूरा करेंगे। इस एक रन के साथ टोटल हुआ है 101, 101 रन स्कोर बोर्ड पे चढ़े हैं। लक्ष्य रखा है 102 रनों का और अपने निजी स्कोर सात ओवर के समाप्ति के बाद, सॉरी 101 रन अब तक स्कोर बोर्ड पे लगे हैं। निजी छिहत्तर रनों पे, सतहत्तर रनों पे बल्लेबाजी कर रहे हैं इस समय शुभम।
तो बिल्कुल छह गेंदों का खेल बचा है यहाँ पे जय किसान घर के पारी में का, और देखना इस छह गेंदों में कितने रन बना पाते हैं। अब यहाँ से जो भी स्कोर बनेगा वो बहुत मुश्किल होगा आर्यन के लिए, क्योंकि हालांकि उनके पास बैटिंग लाइन काफी लंबी है, लेकिन देखना यह होगा कि यहाँ पे जय किसान अगर 110 या 115 बनाती है तो बिल्कुल बना देंगी, लेकिन आर्यन को वो चेस करना बहुत जरूरी होगा, तो चेसिंग में थोड़ा सा मुश्किल होता है। हालांकि विकेट भी यहाँ पे मिट्टी का है और बहुत अच्छा है विकेट यहाँ पे बल्लेबाजी के लिए, क्योंकि चौथा मैच है, इसी कारण विकेट जो है तो टाइट हो चुका है। सुबह के वक्त थोड़ा धीमा रहता है विकेट, उतनी अच्छी बल्लेबाजी सुबह नहीं होती, लेकिन उसके बाद जैसी जैसी धूप गिरती है तो बिल्कुल बल्लेबाजी के लिए अच्छी विकेट होता है ये। अब देखना है बची हुई छह गेंदे किस तरह से खेलते हैं शुभम। अगर यहाँ पे अपना सैकड़ा करते हैं तो टूर्नामेंट के बेस्ट शायद बन जाएंगे, पहले प्लेयर बनेंगे सौ बनाने वाले शायद। इस बार खेल दिया और ये शायद छह रन, बेहतरीन छक्का शुभम द्वारा 107। तो शुभम अपने अगर सत्रह रन जोड़ते हैं तो इस टूर्नामेंट का पहला शतकवीर शायद बनेंगे वो। पांच गेंदों में सत्रह रन अगर जोड़ते हैं तो शुभम एक बेहतरीन बल्लेबाजी, जो कैच छूटा था करण नकवाल की गेंद के ऊपर अठारह रन के स्कोर पे, उसका पूरा फायदा उठाया यहाँ पे। बची भी पांच गेंदे, इस बार खेल दिया है गेंद को और ये बेहतरीन छह रन, बैक टू बैक दूसरा।
अगर शतक लगाते इस टूर्नामेंट के पहले शतकवीर बनेंगे। इस बार खेल दिया है फाइन लेग की तरफ, निश्चित रूप से गेंद जाएगी बाउंड्री की तरफ चार रनों के लिए। और और शुभम यहाँ शतक लगाते हैं तो कमेटी की तरफ से ग्यारह सौ रुपए का प्राइज मिलेगा, क्योंकि अपने शतक से सात रन पीछे है शुभम। बची तीन गेंदें इस ओवर की। और इस बार खेल दिया है फाइन लेग की तरफ और चार रन, सत्तानवे और स्कोर हो चुका है टीम का एक सौ एक सौ इक्कीस रन। जय किसान रिसोड रिसोड तालुके की सबसे ज्यादा फाइनल खेलने वाली टीम, लगभग दस साल क्रिकेट के ऊपर हुकूमत की इस टीम ने टेनिस बॉल के अंदर। तीन रन बनाने हैं, बची भी दो गेंदे। शुभम क्या छूटा था बीस रन के स्कोर पे।
इस साल का।
इस बार खेल दिया है यहाँ पे, दो की कॉल है लेकिन नहीं जाएंगे। और यहाँ पे पूरे कर लिए। मनीष पवार की तारीफ होंगी यहाँ पे, क्रीज नहीं छोड़ी उन्होंने, बिल्कुल सही सोच, इसे कहते हैं माइंड गेम क्रिकेट। बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन सोच के साथ यहाँ पे मनीष पवार ने अपना छोड़ बदला, जब तक वो पहुंचे नहीं क्रीज नहीं छोड़ी। अगर कोई युवा इस रनिंग को और इस हुनर को देख रहा है तो सीखना बहुत जरूरी। एक रन पीछे निन्यानवे रन बनाकर खेल रहे, बीस रन के स्कोर पे क्या छूटा था, करण की गेंद थी वो, स्लोअर वन। इस बार कट कर दिया गेंद को और ये दूसरा शतक डब्ल्यूपीएल का, और दो रन पूरे कर लिए। 101 रन की पारी खेली यहाँ पे, नॉट आउट पारी शुभम द्वारा।
पारी खेली। इस 101 रन की पारी में सात बड़े बिग हिट, सात छक्के और दस चौकों का समावेश किया था और जीतने के लिए लक्ष्य रखा है 126 126 रनों का। अब देखा जाए तो इस दोनों टीमों के बीच हम एक बात जरूर कहना चाहेंगे, मिस्टर डब्ल्यूपीएल के नाम से जाने जाते हैं, जिन्होंने सीजन एक में इसी अंदाज में बल्लेबाजी की थी और पहला शतक बनाया था इस डब्ल्यूपीएल सीजन वन का वैभव रजोदिया। और इस साल सीजन थ्री में हम आए हैं, सीजन थ्री में बना है इस डब्ल्यूपीएल इतिहास में दूसरा शतक जो शुभम ने अपने नाम किया है। चलो दर्शकों से हम गुजारिश करते हैं कृपया जल्द से जल्द बाउंड्री से बाहर हो जाए। निर्धारित आठ ओवरों में इस समय पहले बल्लेबाजी करते हुए Jai Kisan Bhar ने 125 रन जोड़े हैं स्कोर बोर्ड पे। लक्ष्य रखा है 126, 126 रनों का। देखना है इस 126 रनों का पीछा किस तरह से करती है आर्यंस 11, क्योंकि इस टीम में भी काफी बड़ी बैटिंग लाइनअप है। सचिन वर्ते, वैभव रजोदिया, करण नकवाल, श्याम, डीटी, ज्ञानेश्वर वानखेड़े, काफी बड़ा बैटिंग लाइनअप है। लकी एक कंप्लीट पैकेज है आर्यंस 11 के इस टीम के साथ भी। तो ये मुकाबला काफी रोमांचक होगा दर्शकों के लिए। तो इस समय हम जरूर बात कहना चाहेंगे, इस सीजन थ्री में जो विकेट बना है, लाजवाब विकेट बनाया है इस समय पूरी टीम ने। अतिक इस विकेट के लिए काफी मेहनत की है हमारे पिच क्यूरेटर आतिक चाचू के नाम से जिन्हें जाना जाता है। जो लाइन है कृपया जल्द से जल्द थोड़ा चूना लेकर जाए ग्राउंड के अंदर।
तो इस बीच दूसरे पारी का आगाज होता हुआ यस सर प्ले। तो सलामी बल्लेबाज के रूप में आए वैभव रजोदिया और सचिन वर्ते। और यहाँ पर पहली गेंद दिशाहीन गेंद व्हाइट से इस स्पेल की शुरुआत की है गेंदबाज शिवाजी ने। शिवाजी इस समय सलामी गेंदबाज के रूप में आए हैं।
और पहली ही गेंद पे बल्ले का अंदरूनी किनारा लगा, क्लीन बोल्ड कर दिया यहाँ सफलता अर्जित की है यहाँ पर गेंदबाज शिवाजी ने। वैभव रजुदिया को वापस भेजा डगआउट की ओर। इस समय वैभव की जगह बल्लेबाजी के लिए आए हैं करण। फिर एक बार इस समय ऑफ स्टंप से काफी बाहर गेंद, अतिरिक्त रन का फिर एक बार इजाफा होता हुआ वाइड के रूप में आता हुआ अंपायर का इशारा। एक जिस विकेट की तलाश कर रहे थे इस पहली ओवर में उसे जरूर कामयाबी मिली है गेंदबाज शिवाजी को। काफी बड़ा विकेट वैभव का यहाँ पर अर्जित किया है। और रिवर्स खेला हुआ स्ट्रोक इस समय काफी ऊंचा और काफी दूर भी। निजी खाता खोला और टीम का भी स्कोर में इजाफा होता हुआ। इस बीच फिर एक बार अच्छी स्ट्रोक यहाँ पर कवर की दिशा में खिलाड़ी वहां पर जरूर खड़े होंगे। मनीष पोलार्ड, एक अच्छी फील्डिंग। इस समय सचिन वर्ते ऑन स्ट्राइक, पहली मर्तबा स्ट्राइक करेंगे शिवाजी की गेंदबाजी के लिए। फिर एक बार सीधे बल्ले से खेला था। इस समय खिलाड़ी थर्टी आठ के अंदर खड़े हैं विजय। अच्छी फील्डिंग यहाँ पर।
इस बीच फिर एक बार अच्छी गेंद यहाँ पर, इस समय उछाल ज़रूर कम था गेंद में। चाहते थे इस समय गली की दिशा में खेले इस स्ट्रोक को। तो एक अच्छा ओवर यहाँ पर घटता हुआ Jai Kisan Bhar के लिए। शिवाजी इस समय फिर एक बार गेंदबाजी के लिए तैयार। ऊँचा खेला हुआ स्ट्रोक, अक्षय होंगे वहाँ पे मौजूद। काफ़ी बड़ा विकेट, दूसरा विकेट सचिन वर्ते। तो लाजवाब गेंदबाजी यहाँ पर शिवाजी की ओर से पहली ओवर में काफ़ी बड़ी सफलता अर्जित की है। दो विकेटें काफ़ी बड़ी अपने नाम करने में कामयाब हुए थे गेंदबाज शिवाजी, जिन्होंने वैभव रजोदिया और सचिन वर्ते दोनों को भी चलता किया, सलामी बल्लेबाज के रूप में आए थे। इस समय ज्ञानेश्वर वानखेड़े आए हैं बल्लेबाज। उमेश कास्टे आते ही सब पहली गेंद पे स्वागत किया है छह रन के साथ।
अच्छी स्ट्रोक यहाँ पर करण के बल्ले से दूसरा बिग हिट ज़रूर आता हुआ। इस पारी को ज़रूर बड़ा करना होगा। इस मुकाबले में अगर बने रहना है। उमेश की पहली गेंद पे यहाँ पर बड़े स्ट्रोक के साथ स्वागत किया है। छह रनों के लिए खेला था इस गेंद को। फिर एक बार उमेश तैयार है गेंद के लिए। अच्छी गेंद यहाँ पर, अच्छी गेंद। वाइड यॉर्क गेंद की थी, तेज तर्रार गेंद। ये एक बेहतरीन गेंद है गेंदबाजों के लिए इस टेनिस क्रिकेट की दुनिया में। अगर किसी तरह से बल्लेबाज को रोकना होगा तो वाइड यॉर्क गेंद एक सफल गेंद मानी जाती है। इस बीच फिर एक बार डाउन the pitch खेला था, लॉन्ग ऑन की दिशा में गेंद को ज़रूर खेला है। सिंगल रन यहाँ पर ज़रूर पूरा करेंगे आसानी के साथ। स्कोर में इजाफा होता हुआ नए बल्लेबाज ज्ञानेश्वर वानखेड़े इस समय आए हैं। अभी अभी क्रीज पर बल्लेबाजी के लिए ऑन स्ट्राइक सामना करेंगे उमेश की गेंदबाजी का। यहाँ पर तेज तर्रार गेंद ज़रूर की थी, मगर ऑफ़ स्टंप से काफ़ी बाहर की दिशा इस समय बदली थी। वाइट के रूप में एक अतिरिक्त रन का इजाफा होता हुआ। फिर एक बार डीटी सामना करेंगे उमेश की गेंद का। इस बीच ऊँचा खेला हुआ स्ट्रोक, अच्छा प्रयास किया था, छह रन यहाँ पर। Okay DJ, okay DJ.
अच्छा स्ट्रोक यहाँ पर डीटी के बल्ले से एक बड़ा कड़ा प्रहार देखने को मिला है। इसी अंदाज में बल्लेबाजी करनी होगी करण और डीटी यानी ज्ञानेश्वर वानखड़े को, क्योंकि लक्ष्य काफी बड़ा रखा है, 126 रन बनाने इस मुकाबले को जीतना है तो। फिर एक बार, फिर एक बार बड़ी स्ट्रोक की खोज में अच्छी वापसी की है इस गेंद पर गेंदबाज उमेश ने। जरूर पिछली गेंद पे एक बड़ा स्ट्रोक आया था, मगर अच्छी लय के साथ, ऐसी लाइन लेंथ के साथ इस गेंद को जरूर डिलीवर किया है। फिर एक बार बल्ले का बाहरी किनारा लगा, स्लिप की दिशा में गेंद जरूर गई थी इस समय, कैरी नहीं कर पाई। शिवा थे वहां पे खिलाड़ी। तो यहाँ पर दो ओवर की समाप्ति, दो ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर जाकर पहुंचा तेईस रन दो विकेटों के नुकसान पे। इसके बाद का आंखों देखा हाल हमारे साथी मित्र अमरदा की जुबानी, इस मुकाबले की आगे की कहानी।
दोन षटकाच्या समाप्तीनंतर धावसंख्या आहे तेवीस. दोन गडी बाद तेवीस दोन खंदे फलंदाज तंबूच्या आश्रयाला जाऊन बसलेले आहेत सचिन आणि वैभव. एवढी मोठी धावसंख्या जर पार करायची असेल तर ते दोघांचं असणं खूप गरजेचं होतं परंतु क्रिकेट हा खेळ असा आहे की जर तरला यामध्ये काही अर्थ नसतो त्यामुळे आता ज्ञानेश्वर आणि करण बघूया आपल्या टीमला कुठपर्यंत नेऊन पोहोचवतात. ते एक डब्ल्यू पी एल सीझन वनपासून पहिलं डब्ल्यू पी एल सीझन वनमध्ये वैभव रजोदियाचं शतक पाहायला मिळालं आणि आज शुभम शेजूल यांचं शतक पाहायला मिळालं. उत्कृष्ट अशी फटकेबाजी केली पहिल्या इनिंगला त्यांनी आणि एकशे एक धावा जमा केल्या वैयक्तिक. तर आता सुरू होत आहे तिसरं षटक. गोलंदाज आहेत शिवाजी देशमुख त्याचा सामना करेल करण. दोन षटकामध्ये तेवीस धावा. बघूया आता पुढच्या सहा षटकामध्ये काय होतंय. फुलटास चेंडू टोलेला आहे कव्हरच्या दिशेला. तिथे लॉंग ऑफचा फिल्डर येऊन क्षेत्ररक्षण करेल तोपर्यंत एक धाव. खराब चेंडू होता कुठेही टोलू शकला असता करण परंतु सरळ क्षेत्ररक्षकाच्या हातात टोललेल्यामुळे फक्त एकच धाव मिळाली.
या एका धावेनिशी धावसंख्या पोहोचली ती चोवीस दोन गडी बाद. शिवाजी यांचं तिसरं षटक वैयक्तिक दुसरं. चांगलं गोलंदाज आहे शिवाजी. आपटलेला चेंडू आहे हवेत चेंडू आहे आणि त्याच्याखाली कोणी येऊ शकतो का? आणि हा झेल उडवला परंतु दुसऱ्या क्षेत्ररक्षकांनी तो झेल पूर्ण केला. तर एक चमत्कारिक झेल बघावयास मिळाला आपल्याला. गोलंदाज स्वतः तो झेल घेण्यासाठी गेले होते आणि त्यांच्या हातातून चेंडू उसळी घेऊन आणि लॉंगॉनचा खेळाडू विजू डोईफोडे यांनी तो झेल पूर्ण केलेला आहे. तर दोघांच्या योगदान असेल या झेलमध्ये आणि तिसरा गडी बाद झालेला आहे तो आर्यन संघाचा. आणि ज्ञानेश्वरची जागा घेण्याकरता आले तो नवीन फलंदाज सतीश. आल्या आल्या मोठा फटका खेळण्याचा प्रयत्न परंतु साप चुकलेला आहे सतीश. उजव्या यष्टीच्या थोडासा बाहेर हा चेंडू त्याला काही टोलावू शकलेला नाही. मी अगोदरच सांगितलं होतं चांगले चांगली गोलंदाजी करतात देशमुख. आतापर्यंत मोठे फटके खेळू दिलेले नाहीये त्यांनी. चांगल्या गोलंदाजीचं प्रदर्शन करीत असताना पुन्हा खुट्टप्याचा चेंडू टोललेला आहे तो एक्स्ट्रा कव्हरच्या दिशेला. एकच धाव मिळेल तिथे. सुंदर गोलंदाजी अप्रतिम अद्वितीय असंच म्हणावं लागेल. खूप मोठं लक्ष ठेवलेलं आहे भर जहागीर संघाने आर्यन संघाकरता. एकशे सत्तावीस धावांचं लक्ष आहे. माफ करा एकशे सव्वीस धावांचं लक्ष आहे. आणि त्या लक्ष्याचा पाठलाग करत असताना आतापर्यंत आर्यन संघाने तीन गडी बाद पंचवीस धावा. आणि उत्कृष्ट टोलेलेला आहे सरळ क्षेत्ररक्षकाच्या हातात.
तर हा लागलेला चौथा झटका आर्यन संघाला. आखूड टप्प्याचा चेंडू होता त्याला टोलवलं लॉंग ऑनच्या दिशेला परंतु सीमारेषा पार करू शकला नाही चेंडू आणि चेंडू विसावला सरळ विजय डोईफोडे यांच्या हातात. तर करणच्या स्वरूपात लागलेला हा चौथा झटका आणि पुढच्या पंचवीस चेंडूमध्ये एकशे एक धावांची गरज. माफ करा एकतीस चेंडूमध्ये. पुन्हा टोलवण्याचा प्रयत्न बॅटची कड घेऊन चेंडू विसावला सरळ यष्टी रक्षकाच्या हातात. आ काय भन्नाट फॉर्ममध्ये आहे भर जहागीरचा संघ. एकीकडं काय भन्नाट फॉर्ममध्ये आहे भर जहागीरचा संघ. एकीकडून शुभमनी सेंचुरी मारली तर एकीकडून शिवाजी सरांनी पाच बळी घेतलेले आहेत. अकरा धावा देत पाच बळी. म्हणजे आठ षटकांच्या सामन्यामध्ये जिथं दोन षटकं टाकायला मिळतात तिथे पाच गडी बाद केले तब्बल. तर उत्कृष्ट गोलंदाजी आणि उत्कृष्ट फलंदाजीचं प्रदर्शन पाहायला मिळतंय आणि ते पण आर्यन सारख्या एका तगड्या संघाविरुद्ध. तर एक उत्कृष्ट क्रिकेटचं प्रदर्शन करताना भर जहागीरचा संघ. आपटलेला चेंडू कट करण्याचा प्रयत्न परंतु चेंडू बीट नीट काही बॅटवर आलेला नाही आहे पॉईंटवरच्या खेळाडूंनी तो चेंडू अडवला आणि तिथे काही धाव घेण्याचा वेळ मिळाला नाही फलंदाजांना. निर्धाव चेंडू. उमाकांत काष्टे.
पुढचा चेंडू सतीश करता उमाकांत काष्टे यांचा. पुढे पुढे टाकलेला चेंडू टोललेला आहे कव्हरच्या दिशेला तिथे क्षेत्ररक्षक तैनात आहेत. आणि एक धावाचा वेळ मिळेल आणि एक धाव पूर्ण. आता पहिल्यांदा श्याम दुतोंडे. टोपण नाव तलवार. बघूया आपल्या संघाकरता किती षटकार आणि चौकारांचा पाऊस पाडू शकतात. धुवाधार फलंदाजी करण्याकरता प्रसिद्ध आहेत श्याम दुतोंडे. आणि तेवढीच धारदार गोलंदाजी सुद्धा होत आहे भर जहागीर संघाकडनं. पुढे टाकलेला चेंडू काहीसा खोल टप्प्याचा बॅटची कड घेऊन थोडासा विसावला येतो. यष्टीरक्षकाच्या हातात चांगल्या गोलंदाजीचं प्रदर्शन होत आहे उमाकांत काष्टे यांच्याकडनं. उजव्या यष्टीच्या बाहेर मारा करताना पुढे टाकलेला हा चेंडू टोललेला आहे लॉंगॉनच्या दिशेला आणि चेंडू one bounce in the defence चौकार. सनसनीत चौकार मारलेला आहे आणि या चौकारानिशी श्याम दुतोंडे यांनी आपलं खातं खोललेलं आहे. थोडा जरी चुकीचा चेंडू पडला तर ही खेळपट्टी अशी आहे की त्याच्यावर चौकार अथवा षटकार मिळणारच. आणि विशेषतः आपण बघितलेलं आहे की संध्याकाळच्या मॅचमध्ये खूप धावां धावा निघतायत या खेळपट्टीमधून. फुलटॉस चेंडू होता परत एकदा टोलवलेला स्ट्रेट डाऊन द ग्राउंड लॉंगॉनच्या क्षेत्ररक्षकाने चेंडू अडवलेला आहे आणि एकच धाव. या एका धावेनिशी धावसंख्या पोहोचली. एकतीस धावा. या षटकाचा हा शेवटचा चेंडू. पाच गडी बाद एकतीस धावा. पुढं टाकलेला हा चेंडू टोलवलेला आहे. लॉंग ऑफच्या दिशेला तिथे क्षेत्ररक्षक आहेत आणि सुंदर असं झेल टिपलेलं आहे विजय डोईफोडे यांनी. आणि विजय डोईफोडे यांची ही.
सहा गडी बाद एकतीस धावा. नवीन फलंदाज तर नवीन फलंदाज गेलेले आहेत ते श्याम इंगोले. श्याम दुतोंडे आणि सचिन इंगोले. हा माफ करा श्याम इंगोले. आणि गोलंदाज आहेत गणेश बोडके यांनी पहिला चेंडू दिशाहीन टाकलेला आहे. उजव्या यष्टीच्या बाहेर चेंडू पंचांचा इशारा वाईड. अतिरिक्त धाव जोडल्या गेली संघाच्या खात्यात. संघाची धावसंख्या पोहोचली बत्तीस धावा. Ganesh Maharashtra police versus Maharashtra police Shyam Dutonde. आपटलेला चेंडू टोललेला आहे मिड विकेटच्या दिशेला परंतु तिथे क्षेत्ररक्षक आहेत. चेंडू परत येईपर्यंत एक धाव पूर्ण झालेली आहे. पहिला चेंडू अतिरिक्त धाव दिली आणि दुसऱ्या चेंडूवर थोडासा काही आखूड टप्प्याचा चेंडू होता त्याला मिड विकेटच्या दिशेला टोलण्यात यश मिळाले श्यामला परंतु एकच धाव मिळाली. आता पुढचा चेंडू पुढे टाकलेला चेंडू आणि टोलवलेला आहे चेंडू one bounce in the defence. काहीसा पुढे टाकलेला चेंडू आणि त्याला टोलवला सरळ गोलंदाजाच्या डोक्यावरून आणि चेंडू चौकार मिळवला. आपटलेला चेंडू काही वेळ हवेत आहे क्षेत्ररक्षक पोहोचू शकले नाही आणि एका धावेचा वेळ मिळालेला आहे श्यामला. आणि एक धाव पूर्ण. या एका धावेनिशी धावसंख्या झाली अडतीस सहा गडी बाद अडतीस. उंचावून टोललेला आहे चेंडू बघूया तिथे झेल होऊ शकतो का? आणि हा श्याम दुतोंडे झेल बाद होऊन.
सातवा झटका लागलेला आर्यन संघाला. खंदे फलंदाज श्याम दुतोंडे तंबूच्या आश्रयाला परत आलेले आहेत. आणि पत्त्याच्या बंगल्याप्रमाणे कोसळतोय डाव हा आर्यन संघाचा. आता गेलेत भाऊ ढोरे फलंदाजीला. आणि सुंदर असा टोलवून काढलेला आहे एक्स्ट्रा कव्हरच्या दिशेला आणि एक धाव मिळाली. एका धावेनिशी खातं खोललेलं आहे भाऊ ढोरे यांनी. आणि संघाची धावसंख्या पोहोचली ती एकोणचाळीस धावा. काहीसा प्रतिकार पाहायला मिळेल अशी अपेक्षा होती आर्यन संघाकडनं. परंतु त्या अपेक्षेनुरूप फलंदाजी झाली नाही आर्यन संघाची. पुन्हा एकदा चांगला फटका श्याम इंगोले यांच्याकडून. परंतु तिथे क्षेत्ररक्षक असल्यामुळे फक्त एकच धाव मिळेल. तर आता या एक्क्या दुःखांनी एकेरी दुहेरी धावांनी काहीही फरक पडणार नाही भर जागीर संघाला. आणि पाच षटकांच्या समाप्तीनंतर धावसंख्या आहे चाळीस धावा सात गडी बाद. डब्ल्यू पी एल सीझन थ्रीमध्ये उच्चांकी धावसंख्या झालेली आहे आज. उच्चांकी धावसंख्या. रेकॉर्ड ब्रेक स्कोर एकशे पंचवीस धावा आठ षटकामध्ये. आणि आता विजय डोईफोडे गोलंदाजीला आलेला आहे. टोलवण्याचा प्रयत्न श्याम यांचा परंतु चुकले. डाव्या यष्टीच्या बाहेरचा हा चेंडू आणि त्याला पंचांनी दिशाहीन ठरवलेलं वाईड अतिरिक्त धाव संघाच्या खात्यामध्ये धावसंख्या पोहोचली एक्केचाळीस धावा. खोल टप्प्याचा चेंडू काहीही समजू शकले नाही. आणि चेंडू सरळ विसावला यष्टी रक्षकाच्या हातात. निर्धाव चेंडू. आता फक्त या सामन्यामध्ये औपचारिकता बाकी राहिलेली आहे. पुन्हा एकदा खोल टप्प्याचा चेंडू टोललेला आहे लॉंगांच्या दिशेला. आणि तिथे एक धाव मिळेल श्याम इंगोले यांना. दुसऱ्या धावेचा प्रयत्न त्यांचा परंतु नकार दिलाय ढावढोरे यांनी आता परंतु आणखी एकदा गचाळ क्षेत्ररक्षण तिथे आणि त्याचा फायदा घेत दुसरी धाव पूर्ण केलेली आहे.
आता एकेरी दुहेरी धावांनी काही त्यांचा घडा भरणार नाही परंतु ते लीग सामने असल्यामुळं धावांचं अंतर कमी करण्याचा प्रयत्न. पुन्हा एकदा चांगला फटका लॉंग ऑनच्या लॉंग लेगच्या दिशेला आणि तिथे एक धाव मिळाली नाही परत पाठवलेला आहे आणि बहुधा धावबाद भाऊडोरे हे धावबाद झालेले आहेत. धाव घेण्याचा प्रयत्न होता. लॉंग लेगला हा चेंडू मारलेला फटका चांगला होता परंतु तिथे क्षेत्ररक्षक असल्यामुळे उत्कृष्ट फ्लिक केलेला आहे चेंडू one bounce in the defence चौकार. पायावर टाकलेला चेंडू आणि त्याला फ्लिक केलं स्क्वेअर लेगच्या दिशेला चौकार मिळवला श्याम इंगोले यांनी. पुन्हा एकदा खोल टप्प्याचा चेंडू त्याला टोलवण्यात यश मिळालेलं आहे काऊ कॉर्नरला. आणि एक धाव श्याम इंगोले यांच्या खात्यात. आणि धावसंख्या पोहोचली ती सत्तेचाळीस धावा. माफ करा या धावेनिशी अठ्ठेचाळीस धावा. डावखुरा फलंदाज आणि नवीन फलंदाज निखिल समुद्रे. आपटलेला चेंडू बॅट हवेमध्ये चेंडू आणि बॅटचा संपर्क झाला चेंडू गेला स्क्वेअर लेगच्या दिशेला एक धाव तिथे पूर्ण केली. निखिल यांनी आपलं खातं उघडलं एका धावेनिशी आणि धा संघाची धावसंख्या पोहोचवली ती एकोणपन्नास धावा. सहा षटकाच्या समाप्त.
दोन षटकामध्ये तब्बल पंच्याहत्तरपेक्षा जास्त धावा बनवाव्या लागतील. धावसंख्या एकोणपन्नास सात आठ गडी बाद. चांगला चेंडू आणि तेवढ्याच उत्कृष्टरित्या टोलोला चेंडू गेला लॉंग ऑनच्या दिशेला आणि तिथे एक धाव मिळेल निखिल समुद्र यांना. श्याम इंगोले म्हणजे चांगली फल फलंदाजी करतायत. अधूनमधून एखादा चौकार कट पुल हुक सगळे फटके त्यांनी लगावलेत आतापर्यंत. विजय इथे निश्चित झालेला आहे भर जहागीर संघाचा. हा चेंडू काहीसा खाली राहिला आणि बॅटची कड घेऊन गेला होता यष्टीरक्षक हातात परंतु झेल घेऊ शकले नाही यष्टीरक्षक. सातवं षटक चालू आहे. आठ गडी बाद पन्नास धावा. आपटलेला चेंडू काहीही समजू शकले नाही. हुक करण्याचा प्रयत्न केला परंतु बॅट येईपर्यंत चेंडू निघून गेला होता आणि चेंडू सर्व यष्टीरक्षकाच्या हातात विसावला. तर चांगल्या गोलंदाजीचं प्रदर्शन पाहायला मिळतं आपल्याला भर जहागीर संघाकडून गणेश बोडखे यांच्या माध्यमातून. हा पुढचा चेंडू श्याम इंगोले यांना. आणि यावेळेस हवेत टोलवलेला आहे चेंडू. आणि चेंडू जातोय स्क्वेअर लेगच्या दिशेला तेथे क्षेत्ररक्षक आहे आणि दोन धावाचा अवधी मिळाला श्याम इंगोले यांना. आणि धावसंख्या झाली ती बावन्न धावा. आठ गडी बाद बावन्न. श्याम इंगोले यांनी काही झालेली ती पडझड थोडीशी थांबवली परंतु आव्हान एवढं मोठं होतं की ते काहीच करू शकले नाही. आठ षटकामध्ये एकशे सव्वीस धावा काढायच्या होत्या. हा रिव्हर्सचा फटका परंतु चुकले आणि चेंडू विसावला यष्टीरक्षकाच्या हातात. चांगली फलंदाजी केलेली आहे आतापर्यंत श्याम इंगोले यांनी. निश्चितच धावसंख्या जर थोडी आवाक्यात असती तर या छोटेखानी खेळीचा फायदा त्यांच्या संघाला नक्कीच झाला असता. पुन्हा एकदा टोललेला आहे लॉंगॉनच्या दिशेला. बघूया तिथे क्षेत्ररक्षक आहे आणि चेंडू सरळ क्षेत्ररक्षकाच्या हातात विसावला आणि श्याम इंगोले यांची जी.
एका मोठ्या विजयाच्या दिशेने आगेकूच केलेली आहे भर जहागीर संघाने. विजय त्यांचा जवळजवळ निश्चित झालेला आहे. फक्त धावांचं अंतर काहीसं कमी जास्त होऊ शकतं एवढाच काही या सामन्यामध्ये राहिलेली चुरस. आणि हे सामने लीग सामने पद्धतीचे असल्यामुळे या धावांना खूप महत्त्व असणार आहे शेवटी क्वालिफिकेशनच्या वेळेस. दहा संघ आहेत आणि दहा संघामधनं चारच संघ पुढे चाल मिळेल लीग सामने सामने संपल्यानंतर. आणि शेवटचं षटक घेऊन येत आहेत ते विजय डोईफोडे. निखिल समुद्रे समोर असतील. क्षेत्ररक्षण सजवताना सर्वच संघांना माहीत आहे की या धावा किती महत्त्वाच्या ठरू शकतात. शेवटी ज्यावेळेस क्वालिफिकेशनचा प्रश्न येईल त्यावेळेस उत्कृष्ट असा फटका सरळ लॉंगॉनच्या क्षेत्ररक्षकाच्या हातात आणि तोपर्यंत एक धाव मिळाली निखिल यांना. एका धावेनिशी धावसंख्या पोहोचली ती त्रेपन्न धावा. नऊ गडी बाद त्रेपन्न. आता आमचे स्कोरर सुचवत आहेत की भर जहागीर संघाने निच्चांकी सुद्धा त्यांच्याच नावावर आहे आणि उच्चांक सुद्धा त्यांच्याच नावावर आहे. एकाच सिरीजमध्ये हा चमत्कार त्यांनी केलेला आहे भर जहागीरच्या संघाने. एक निच्चांक काल केला त्यांनी पस्तीस धावांचा जो या सीझन मधला सगळ्यात कमी धावसंख्या आहे. आणि एक उच्चांकी धावसंख्या जी आजची एकशे पंचवीस तब्बल ती सुद्धा त्यांच्याच नावावर. म्हणजे जे म्हणता येईल की चांगलं प्रदर्शन सुद्धा एका सिरीजमध्ये आणि एका सामन्यामध्ये आणि एका सामन्यामध्ये खराब सुद्धा म्हणजे गुड आणि बॅड रेकॉर्ड दोन्हीही या संघाच्या नावावर. परंतु ते चांगल्या म्हणजे गुड रेकॉर्डचे आठवण ठेवून पुढं आणि हा काव कॉर्नरच्या दिशेला टोललेला चेंडू एक धाव मिळेल तिथे. चांगल्या रेकॉर्ड लक्षात ठेवून पुढे चाल करतील भर जहागीरचा संघ आणि विसरण्याचा प्रयत्न करतील. अजून निच्चांकी धावसंख्या त्यांनी केली होती विदर्भ संघाच्या विरोधात. तर चांगलं प्रदर्शन राहिलं आजच्या सामन्यामध्ये आणि तेवढी चांगली गोलंदाजी चांगली फलंदाजी चांगलं क्षेत्ररक्षण सर्व क्षेत्रामध्ये त्यांनी मात केली आहे आर्यन संघावरती. दरम्यान एक धाव पूर्ण केली निखिल यांनी. खोल टप्प्याचा चेंडू परंतु सरळ पायावर आदळला आणि बहुधा हे षटक संपलेलं आहे आणि तो विजयी झालेला आहे इथे भर जहागीर संघ. अभिनंदन भर जहागीर संघाचं.
अडुसष्ट धावांनी हा विजय मिळवलेला आहे भर जहागीर संघाने. आणि डी जे विशाल यांनी आजच्या या रविवार रविवारी इथे डी जे उपलब्ध करून दिल्याबद्दल धन्यवाद. मंडळाच्या वतीने आपण आम्ही आभारी आहोत. आणि सुंदर अशा रविवारची सांगता आणि चांगल्या फटकेबाजीने आणि चांगल्या सामन्याने झालेली आहे. एक संघ निश्चितच निराश असेल परंतु भर जहागीरचा.